आप शादी कर लो, जितने मर्जी पापड़ बेल लो, जो मुझे पता लगा है वहाँ पर आप पक्के नहीं हो सकते। तो उन्होंने देखा और हमारे पासपोर्ट के ऊपर कोई भी स्टम्प नहीं लगाई, कोई कुछ नहीं, बस उन्होंने देखा और स्कैन किया और जाने दिया। हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग? होप आप सब बढ़िया मस्त होंगे। आज की जर्नी मैं करने वाला हूँ स्टार्ट हांगकांग की जर्नी से, जो कि आप लोगों को सबको पहले पता होगा कि मैं कुछ दिन पहले हांगकांग गया था। तो हांगकांग में जो हमने सीन देखा है, वहाँ के सिस्टम देखा है, वहाँ के लोग देखे हैं और वहाँ की मतलब जर्नी कैसी है, वहाँ पर जो जो लोग टूरिस्ट बेस पर जाकर वहाँ पर जाकर रिफ्यूजी असाइलम डाल देते हैं, ये चीज़ साउथ कोरिया मतलब दूसरी बड़ी बड़ी कंट्रियों में, कनाडा वगैरह और यूएसए में, इन कंट्रियों में होती होती है, लेकिन ये साउथ कोरिया के बजाय हांगकांग में भी होती है। ये चीज़ हांगकांग में भी होती है, रिफ्यूजी डाला जाता है। जब बंदे टूरिस्ट बेस पर जाते हैं तो वहाँ पर जाके रिफ्यूजी डाल देते हैं और अपना वीज़ा चेंज करवा लेते हैं। एक बात का ध्यान रखना भाई, जो मुझे फील हुआ, जो मैंने वहाँ पर लोगों को देखा और वहाँ को सिस्टम को देखा, वहाँ पे जो बंदे टूरिस्ट बेस पर जा रहे हैं, ठीक है, जो बंदे टूरिस्ट बेस पर जा रहे हैं हांगकांग के लिए, इंडिया की मैं लोगों की बात कर रहा हूँ क्योंकि उनको ऑन अराइवल वीज़ा है, उनको सिर्फ एक प्री अराइवल वीज़ा चाहिए होता है, वो प्री अराइवल दो और आप सीधा एंट्री ले सकते हो। तो मेरे हिसाब से तो भाई आप जाओ, घूमने फिरने जाओ, थोड़ी सी महंगी कंट्री है क्योंकि वहाँ पर चलते हैं डॉलर, और आज का जो रेट चल रहा है वो चल रहा है इंडिया का हांगकांग का एक डॉलर और इंडिया के होते हैं लगभग साढ़े दस रुपये, ठीक है। तो मतलब काफ़ी महंगा है, जो मैंने फील किया बहुत महंगा है वो चीज़। मैं जर्नी फटाफट स्टार्ट करता हूँ, बताता हूँ कि वहाँ पर क्या सिस्टम है। अगर बंदे टूरिस्ट बेस पर जाते हैं तो वहाँ पर रिफ्यूजी डालने का फ़ायदा है या नहीं। ध्यान रखना भाई, जो बंदे टूरिस्ट बेस पर हांगकांग के लिए जा रहे हैं, भले जाओ, बहुत बढ़िया है घूमने के लिए, कोई चक्कर नहीं है। मेरा टूर बयालीस हज़ार में दो कंट्रियों का हो गया, जैसे कि एक हांगकांग का और मकाऊ का, मिलाकर दोनों कंट्रियों का, यानी कि एक दिन में मैंने मकाऊ से रिटर्न कर लिया था। तो वहाँ पर तो कसिनो वगैरह है, तो हमने तो आकर जाकर वो ही अपना पेरिस टावर जो बनाया हुआ है मकाऊ में, है ना, वो देखा हमने, और सेट पॉल वगैरह ये चीज़ें वहाँ पे देखी हमने मकाऊ में। मैं अपने घूमने की जर्नी नहीं बता रहा हूँ, मैं बता रहा हूँ अपना खुद का एक्सपीरियंस का, मेरा एक्सपीरियंस कैसा रहा है वहाँ पर।
जो बंदे टूरिस्ट बेस पर जा रहे हैं हांगकांग के लिए, मैंने पहले भी बताया कि घूमने जा रहे हो बहुत बढ़िया है, घूमने के लिए जाओ। और पहली बात तो वो स्टंप नहीं लगाते, अपने पासपोर्ट के ऊपर स्टंप नहीं लगाते। जब आप लोग टूरिस्ट बेस पर जा रहे हो हांगकांग के लिए तो भाई एक बात का ख्याल रखना, अगर आपने वहाँ पे रिफ्यूजी डाल दी, ठीक है, अगर आपने वहाँ पर स्टे ले ली है हांगकांग में, तो आप रिफ्यूजी के ऊपर काम नहीं कर सकते हो, ध्यान रखना ये बात। अगर आप टूरिस्ट बेस पर जा रहे हो हांगकांग के लिए और वहाँ पे जाके अपना वीज़ा चेंज करवा रहे हो रिफ्यूजी के अंदर असाइलम डालने के बाद, तो आप उस वीज़े के ऊपर काम नहीं कर सकते। अगर काम करते हुए आप पकड़े जाते हो तो आपको, यानी कि जब मैं गया था तो उस टाइम 18 महीने की जेल थी, ठीक है, 18 महीने की जेल थी। और शायद अब मैंने सुना है कि वहाँ पर साढ़े तीन साल की जेल हो गई है। यारो सब्सक्राइब भी कर दिया करो यार, आपका कुछ नहीं जाएगा, मेरा बहुत कुछ हो जाएगा। तो ये बात ध्यान रखा करो थोड़ी सी यार, सब्सक्राइब कर दिया करो, आगे शेयर करोगे तो कुछ नहीं घटेगा आपका, कर दिया करो प्लीज़। जो लोग टूरिस्ट बेस पर जा रहे हैं भाई वहाँ पर, अब आपको डिसाइड करना है कि वहाँ पे जाके रिफ्यूजी डालने के बाद अगर आप काम करते हुए पकड़े जाते हो तो आपको साढ़े तीन साल की जेल हो सकती है, ये बात ध्यान रखना। ऐसी बात नहीं है कि वहाँ पर बंदे काम नहीं कर रहे, वहाँ पर रिफ्यूजी पर भी काम कर रहे हैं, मतलब छुप के काम करते हैं यार, कोई मतलब इलीगली काम करते हैं। मुझे नहीं पता कि वो कहाँ कहाँ, सब लोग अपना अपना सेपरेट है ना, कोई दिहाड़ी कर रहा है, कोई कितना कर रहा है। लेकिन वहाँ पर एक दिन की दिहाड़ी जो बताते हैं, एक दिन की दिहाड़ी जो होती है वहाँ पर पंद्रह सौ डॉलर होती है। पंद्रह सौ डॉलर यानी कि कंस्ट्रक्शन का काम मान लो तो वहाँ पर पंद्रह सौ डॉलर एक दिन की दिहाड़ी होती है। अगर इंडिया के हिसाब से लगाओगे तो लगभग साढ़े पंद्रह हज़ार या सोलह हज़ार रुपये होते हैं एक दिन के हांगकांग में अगर आप काम करते हो या दिहाड़ी करते हो तो। बाकी वहाँ पर सबकी अलग-अलग सैलरी है, किसी की पचपन सौ डॉलर है हांगकांग डॉलर है ना, तो सबका मतलब बेसिक साढ़े पाँच हज़ार इतने के आसपास है। तो साढ़े पाँच हज़ार हांगकांग डॉलर का मतलब हो गया कि सत्तावन अट्ठावन हज़ार रुपये इंडिया के होते हैं, इतने होते हैं। लेकिन जो मैंने बात बताई, आप वर्क परमिट पे जाओ सबसे बढ़िया है। एक प्लस पॉइंट आपका पता है क्या है, अगर आप वर्क परमिट पे जा रहे हो, अगर आप वर्क परमिट पे हांगकांग के लिए जा रहे हो, वो आपको देखना है कि आपको कैसे सेटिंग करनी है वहाँ पर। सेटिंग जैसे मर्जी करो, सेटिंग करने के बाद आप वहाँ पे हांगकांग में वर्क परमिट पे जाओ, सबसे बढ़िया प्लस पॉइंट पता है क्या पक्का होने का, आप वहाँ पे सात साल में, सेवन ईयर्स में आप वहाँ पे पीआर ले सकते हो। सबसे बढ़िया चीज़ जो मुझे लगी वहाँ पर, पैसा भी अच्छा कमाते हैं लोग, नाइट ड्यूटी भी करते हैं, डे भी करते हैं, और मतलब ड्यूटियाँ चल रही हैं वहाँ पर, पैसा भी दो दो लाख रुपए इंडिया के कमा रहे हैं लोग, लेकिन मेहनत करके कमा रहे हैं, ठीक है। <clears throat> तो मैं तो यही कहना चाहूँगा भाई, जो रिफ्यूजी पर जा रहे हैं वो रिफ्यूजी का ना सोच के जाएं, वो थोड़ा सा गाड़ी आ गई थी यार। तो जो बंदे टूरिस्ट बेस पर जाते हैं और रिफ्यूजी में डाल देते हैं तो उनको थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है। तो मेरे कहने का मतलब ये है, अगर आप जाते हो तो भाई वर्क परमिट लेके जाओ, अगर घूमने के लिए जा रहे हो तो घूम के ही जाओ, घूमने ही जाओ। फिर रिफ्यूजी में वहाँ पे फ़ायदा नहीं लग रहा दिखा मुझे, वहाँ पर रिफ्यूजी में कोई सिस्टम नहीं दिखा मुझे। बाकी लोग हैं काम छुप के कर रहे हैं वहाँ पर, ठीक है। अगर आप वर्क परमिट पे जाते हो तो वह वर्क परमिट पर आप सात साल के अंदर पक्के हो सकते हो, पीआर मिल सकती है आपको। ये हांगकांग की सबसे बढ़िया प्लस पॉइंट मुझे अच्छा लगा। लेकिन वो आपको तब मिलेगी जब आपने सात साल में कोई क्राइम वगैरह ना किया हो, ठीक है, आप जेल वगैरह ना गए हो। और एक बात और, <clears throat> जो बंदे मान लो आप टूरिस्ट बेस पर टूरिस्ट बेस पर आप हांगकांग गए, आपने डाल दिया रिफ्यूजी, और आप चाहते हो कि अभी आपने कोई लड़की सेट करने के बाद, शादी करने के बाद मैं सेट हो जाऊं, वो भी एक चांस है। अगर आप लड़की किसी ने, मतलब सबका अलग अलग नज़रिया होता है ना, तो लड़कियां सेट करने के बाद वो मतलब शादी करके और वो पक्के हो सकते हैं। लेकिन एक बात का ध्यान रखना, अगर आप लोगों ने किसी ने, जो बंदा वहाँ पर पक्का होना चाहता है हांगकांग में, तो उस बंदे को वहाँ पर कोई क्राइम नहीं करना है। अगर बाई चांस वहाँ पर कोई बंदा है रिफ्यूजी में तो उसको कोई क्राइम नहीं करना है। अगर क्राइम करते हुए पकड़ा गया और जेल में गया तो पहले तो उसके ऊपर जुर्माना लगेगा, दूसरा उसके उस, उसको जेल भी होगी, ठीक है। और वही मतलब अठारह महीने की जेल है या साढ़े तीन साल की, अठारह महीने भी थोड़ी नहीं होते भाई, डेढ़ साल होता है पूरा। तो डेढ़ साल की या तो जेल हो सकती है या साढ़े तीन साल की, ये अभी शायद रूल हो गया तो नया रूल होगा तो पता नहीं। बाकी पहले का तो अठारह महीने का जेल है, बाकी पेनल्टी भी होगी। और एक बात और, अगर आप शादी करके आप सोच रहे हो कि पक्का हो जाएंगे तो हो सकते हो, लेकिन अगर आप क्राइम करते हुए आप एक बार भी अगर जेल में गए हो, हांगकांग की जेल में, तो आप शादी कर लो, जितने मर्जी पापड़ बेल लो, जो मुझे पता लगा है वहाँ पर आप पक्के नहीं हो सकते हो।
फिर सुन लेना, अगर वहाँ पर कोई भी क्राइम किया है, लड़की छेड़ने का, गुंडागर्दी का, कोई दो नंबरी काम, कुछ भी, तो आप अगर आप जेल जाते हो उस बेस पर तो आप वहाँ पर पक्के नहीं हो सकते हो। तो वो अब आपको देखना है कि भाई वहाँ पर अगर कोई बंदा है रिफ्यूजी तो उनको भी ध्यान में रखना है ये बात। बाकी वहाँ पर रहने वहने की जगह मतलब काफ़ी महंगा बहुत है, तो अपने हिसाब से जाना, अपने बेस पर जाना, वहाँ पर जाओ तो। बाकी ठीक है, बढ़िया है, सब लोग अपना अपना चला रहे हैं, बढ़िया चल रहा है सबका। इंडियन जो पासपोर्ट है, अगर आप हांगकांग जा रहे हो प्री रजिस्ट्रेशन ऑनलाइन करने के बाद वो आप पेपर ज़रूर ले लेना जो बारकोड वाला होता है। वो लेने के बाद जब आप इमिग्रेशन पर जाओगे तो आपसे वो प्री अराइवल रजिस्ट्रेशन मांगेंगे। मुझसे तो कुछ भी नहीं पूछा था, एक भी सवाल नहीं पूछा, ना मुझसे उन्होंने ट्रैवल इंश्योरेंस पूछा, ना मुझसे उन्होंने होटल पूछा, कुछ भी नहीं पूछा। उन्होंने मेरा पासपोर्ट लिया, क्योंकि वैसे मैं साउथ कोरिया से गया था तो उन्होंने मेरा पासपोर्ट देखा और वो देखा था प्री रजिस्ट्रेशन जो मैं ऑनलाइन करके गया था वो मैंने खुद भरा था। अगर किसी को चाहिए हो तो मुझे बता देना, ठीक है। तो उन्होंने देखा और हमारे पासपोर्ट के ऊपर कोई भी स्टम्प नहीं लगाई, कोई कुछ नहीं, बस उन्होंने देखा और स्कैन किया और जाने दिया। तो कहने का मतलब ये है कि हमारे पासपोर्ट के ऊपर कोई स्टम्प वगैरह नहीं लगेंगे, सिर्फ इतना छोटा सा स्लिप देते हैं, वो छोटा सा स्लिप देते हैं भाई, उसके अंदर एंट्री लिखी होती है, क्योंकि हमको इंडियन पासपोर्ट को हांगकांग के अंदर चौदह दिन की एंट्री मिलती है। टूरिस्ट शॉर्ट टर्म जो होता है घूमने के लिए चौदह दिन की एंट्री मिलती है। और अगर हम जाते हैं मकाऊ, मकाऊ हमारा ऑनर है वाले इंडियन पासपोर्ट के ऊपर, तो मकाऊ जो है, मकाऊ एक महीने की हमको एंट्री मिली है, जो मिली थी हमको। अब तो मैं साउथ कोरिया में आ गया, तो एक महीने की हमको मकाऊ में एंट्री मिली थी और चौदह दिन की हमको मिली थी एंट्री अपना हांगकांग में। तो जो भी जाना चाहता है देख लेना भाई अपने हिसाब से। रिफ्यूजी का मैंने बता दिया, आपको समझ लगे तो ही करना, अगर नहीं लगे तो रब राखा। ठीक है जी, सत श्री अकाल।